अस्सलाम वालेकुम students, welcome to Stars Academy. आज हम नाइन्थ क्लास की हदीस नंबर फोर डिस्कस करेंगे, जिसका तर्जमा है, जिसने मुझ पर एक बार दरूद भेजा, अल्लाह ने इसके लिए आफ़ियत का एक दरवाज़ा खोल दिया। नबी करीम तशरीह, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहसिन इंसानियत हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए हदायत का सरचश्मा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसान को दुनिया और आखिरत में कामयाबी का रास्ता दिखाया। अपनी ज़िंदगी में अपनी ज़िंदगी और अमल से हमारे लिए उसवा हुस्ना पेश किए। इंसान पर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एहसानात का तकाज़ा ये है कि हर चीज़ से बढ़कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत की जाए, जिसकी अमली शक्ल ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल किया जाए और मोहब्बत और अकीदत के इजहार के तौर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजा जाए। इसमें यह कहना है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए नेकी का सरचश्मा है। उन्होंने हमें बहुत से जहालत, हमें इंसानों को जहालत के अंधेरों से निकाल कर रोशनी की तरफ रास्ता दिखाया, जिसकी बिना पर हमें उनसे मोहब्बत करनी चाहिए और मोहब्बत के इजहार में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजना चाहिए। कुरान हकीम में सूरत अहज़ाब में इरशाद है, बेशक अल्लाह और इसके फ़रिश्ते हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं, ए ईमान वालो तुम भी आप पर दरूद भेजा करो। यहाँ तक कि अल्लाह और उसके फ़रिश्ते भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद शरीफ भेजते हैं। इससे ज़ाहिर होता है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजने के लिए हमें अल्लाह ताला की तरफ से भी ताकीद की गई है, मीन्स कि अल्लाह ताला का भी फरमान है। दरूद भेजने का सिला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद इस हदीस मुबारक में फ़रमाया, मुझ पर एक बार दरूद भेजने के बदले मैं अल्लाह ताला इस शख्स को इसके लिए अल्लाह ताला इस शख्स के लिए एक आफ़ियत का दरवाज़ा खोल देंगे। नेक्स्ट हमारे पास फर्दर और भी हदीस ये हैं कि दुआ मांगते हुए जब हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं तो स्टार्टिंग में और लास्ट में एक, एक बार या तीन तीन बार दरूद शरीफ पढ़ लेना चाहिए। ऐसा है कि एक हदीस का मफ़हूम है कि दुआ से पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद शरीफ ना भेजने से हमारी दुआ आसमान और ज़मीन के दरमियान लटकी रहती है। और एक हदीस का मफ़हूम ये भी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजने से अल्लाह ताला दस नेकियाँ बढ़ा देते हैं, दस गुनाह माफ़ करते हैं और हमारे दस दर्जात बुलंद कर दिए जाते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है हदीस नंबर फाइव, जिसका तर्जमा है, तुम में से कोई शख्स मोमिन नहीं हो सकता जब तक इसकी ख्वाहिश इसकी तलीम के मुताबिक ना हो जाए जो मैं लाया हूँ। इसकी तशरीह, इंसान की फ़ितरत में नेकी या बदी दोनों का शऊर रखा गया है, इसलिए इसे चाहिए कि वो इरादा और इख्तियार के बावजूद बुराई या गुनाह के कामों से इज्तनाब करे। इंसान एक समझदार इंसान है, इल्म हासिल करने के बाद उसे अच्छाई और बुराई में फ़र्क पता चल जाता है। दूसरा ये कि अपने जज्बात, एहसासात और ख़यालात को अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मर्ज़ी के मुताबिक डाले।
यानी कि जो उसकी ज़िंदगी में हो रहा है उससे वो इससे मायूस ना हो, अल्लाह और उसके रसूल के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को गुजारे। हदीस में आया है कि अगर कोई शख्स ऐसा नहीं करता, गोया वो ईमान की लज्जत से नावाकिफ़ है। दूसरे अल्फाज में इस हदीस मुबारक में अतात रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम है। अल्लाह ताला भी फरमाता है, जिसने मेरे लिए, मेरी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अतात की, गोया इसने मेरी अतात की। Thank you so so much for this watching.